Hello and welcome back. आपने हर एक गली मोहल्ले की दुकान पे बालाजी मसाला वेफर तो देखी ही होगी एंड हम सबने लाइफ में एक ना एक बार इसे खाया भी ज़रूर होगा। मोस्टली इंडियंस प्रीफर करते हैं कुछ crunchy snacks with a cup of tea और कॉफ़ी। पिछले कुछ सालों में पैकेट स्नैक्स का मार्केट India में बहुत तेज़ी से ग्रो हुआ है with some international brands like Lay's, Uncle Chips and some Indian brands like Haldiram and Kurkure. But आज के वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे इंडियन ब्रांड के बारे में जिसके ओनर ने कंपनी स्टार्ट करी थी सिर्फ 20,000 रुपए से और आज उनकी कंपनी का एनुअल टर्नओवर है 2400 Crores. The brand I am talking about is Balaji Wafers and Snacks. So let's see how a regional wafer and snack brand became the second largest player in potato chips market. ये स्टोरी है तीन भाइयों की, Chandubhai Virani, भीखू भाई विरानी एंड मेघजी भाई विरानी, जो गुजरात जामनगर के पास एक छोटे से गांव से बिलोंग करते थे। उनके पिताजी एक लोअर मिडिल क्लास फार्मर थे जो उनके बच्चों को बेसिक फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करने के लिए काफ़ी स्ट्रगल करते थे। 1972 में ये तीन विरानी ब्रदर्स ने गांव छोड़कर गुजरात के राजकोट सिटी में मूव करने का सोचा फॉर बेटर लिविंग एंड उनके पिताजी को कन्विंस किया to sell the land and उस पैसे को यूज़ करके बिजनेस स्टार्ट किया। उनके पिताजी से 20,000 रुपये लेकर ये तीनों भाइयों ने मिलकर एक नया वेंचर स्टार्ट किया। विरानी ब्रदर्स एग्रीकल्चर बैकग्राउंड से बिलोंग करते थे, सो उन्होंने फार्मिंग इक्विपमेंट्स बेचना शुरू कर दिया। बट वो बिजनेस उतना सक्सेसफुल नहीं हुआ एंड उन्होंने अपने सब पैसे इस बिजनेस में गंवा दिए। अब सिचुएशन ऐसी बन गई थी कि वो अपने गांव भी लौट कर नहीं जा सकते थे। सो उन्होंने डिसाइड किया कि वो राजकोट के एस्टन सिनेमा हॉल के बाहर एक छोटी सी कैंटीन स्टार्ट करेंगे, जहां वो उनकी वाइफ के हाथों की बनाई हुई वेफर्स एंड सैंडविचेस बेचेंगे। टिकट काउंटर से लेकर डोर कीपर तक सब जगह वो अपनी वेफर्स बेचने लगे और बहुत मेहनत करने लगे। उनके एफर्ट्स को देखकर 1976 में सिनेमा हॉल के ओनर ने उन्हें कैंटीन कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पर प्रोवाइड कर दी। तीनों भाई बहुत मेहनत से पर्सनली डोर टू डोर अपने प्रोडक्ट्स बेचने लगे। इनिशियल डेज बहुत डिफिकल्ट रहे क्योंकि लोग ये प्रोडक्ट बाय नहीं करते थे एंड मोस्टली जो लोग इसे बाय करते थे वो क्रेडिट पे लेते थे। इसके कारण फाइनेंशियल इश्यूज जैसे कि कैश क्रंच होने लगा, but never give up attitude के साथ ये तीनों इस बिजनेस में डटे रहे। वेफर की क्वालिटी बढ़िया होने के साथ साथ प्राइस भी अफोर्डेबल होने के कारण धीरे धीरे उनकी ये वेफर्स राजकोट सिटी में सब जगह फेमस होने लगी। 1989 तक वो ये वेफर्स अपने घर के कंपाउंड में ही बनाते थे एंड पूरे सिटी में डिस्ट्रीब्यूट करते थे। बट डिमांड बढ़ने के कारण 1989 में पहली बार Balaji Group ने 5 लाख रुपए इन्वेस्ट किए and Rajkot GIDC industrial estate में अपना पहला semi automated wafer frying plant set किया। दिस वाज द टाइम जब उन्होंने अपनी ब्रांड Balaji Wafers लॉन्च करी, जो एक great quality wafers at affordable price provide करती थी एंड कंपनी का नाम रख दिया Balaji Wafers and Snacks Private Limited. अब Balaji Wafers पूरे गुजरात में फेमस होने लगी थी एंड 1999 में Balaji Group ने गुजरात का पहला fully automated potato chips plant install किया to upgrade the technology and 2004 में दूसरा प्लांट एस्टेब्लिश किया जिसकी प्रोडक्शन कैपेसिटी थी 1200 kgs of potato chips per hour.
बालाजी की सेल्स तेज़ी से बूस्ट होने लगी एंड 2006 तक Balaji Wafers ने गुजरात का 90 percent potato chips market capture कर लिया एंड नमकीन कैटेगरी में 70 परसेंट मार्केट शेयर एक्वायर कर लिया। साथ साथ में महाराष्ट्र एंड राजस्थान में भी एक्सपांड करने लगी। ये ग्रोथ ट्रेजेक्ट्री को बढ़ते हुए देख 2008 में चंदू भाई ने डिसाइड किया to set up another plant in Valsad, Gujarat, जिसके प्रोडक्शन कैपेसिटी थी 2000 kg of potato chips per hour. और एक इंटरेस्टिंग बात तो ये है कि Balaji Group का वलसाड मैन्युफैक्चरिंग प्लांट एशिया का सबसे बड़ा potato chips मैन्युफैक्चरिंग यूनिट था। आज की डेट में बालाजी के पास चार फैक्ट्रीज हैं, जिसके कंबाइंड मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटी है 6.5 million KG potato chips and 1 million KG namkeens annually. और उनके पास 550 डिस्ट्रीब्यूटर्स का नेटवर्क है with 4 lakh retail outlets all across India. Balaji Group has given employment to more than 5000 employees and उसमें से 2500 आर विमेन. आप ये सोच रहे होंगे उन्होंने कंपनी का नाम Balaji Wafers ही क्यों रखा? वेल, बालाजी नाम उन्होंने लॉर्ड बालाजी से एसोसिएट करके रखा, जिसका इनडायरेक्ट मीनिंग ये होता है कि there is nothing called instant success. And वो अपने कमरे में लॉर्ड बालाजी की एक छोटी सी मूर्ति भी रखते थे, जो हमेशा उन्हें एनकरेज करती थी to face difficulties in life. बस आज के लिए इतना ही। हम आपके लिए इंटरेस्टिंग कंटेंट लाते रहेंगे। Till then, good bye and see you in the next video.